तो दोस्तों, Indian Army को लेके एक बहुत बड़ा खबर आ रहा है। खबर इतना बड़ा है कि ये Indian Army के जो मॉडर्नाइजेशन प्रोसेस है, उसे ही खाली तेज रफ्तार नहीं करेगा, बल्कि दुश्मन के मन में Indian Army को लेके जो डर है, उसे भी बढ़ाएगा। बेसिकली दोस्तों, ये खबर Indian Army की तरफ से अपने फायर पावर को और अधिक बूस्ट करने को लेके है और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि Indian Army करीबन और छह artillery गनों को खरीदने जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक इन गनों में करीबन दो नया mounted howitzer होगा, जबकि चार सौ towed artillery gun होगा। अब बेसिकली दोस्तों देखा जाए तो ये जो 600 artillery है, इसे Indian Army की तरफ से दो अलग अलग प्रोसेस के अंदर खरीदा जाएगा, जिनमें सबसे पहला प्रोसेस है 200 माउंटेड गन सिस्टमों को लेके। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि Indian Army के द्वारा पहाड़ी एरिया में खास करके Line of Actual Control के नजदीक अपने artillery के ताकत को मजबूत करने के लिए 200 mounted artillery गनों को खरीदा जा रहा है, जो बेसिकली 105 मिलीमीटर के गन से लैस होगा। और ANI के रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि जल्द ही Indian Army के तरफ से इन 105 मिलीमीटर के माउंटेड गन सिस्टमों को खरीदने को लेकर एक रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन भी जारी किया जाएगा, जो संपूर्ण रूप से इंडियन वेंडर्स के लिए मतलब इंडियन कंपनी के लिए होगा और Make in India initiative के अंतर्गत ही इसे परचेज किया जाएगा। और दोस्तों, ये पहली बार की तरह होगा जब Indian Army के बेड़े में 105 मिलीमीटर के माउंटेड गन सिस्टम होगा, जो कि रैपिड डिप्लॉयमेंट के लिए काफी बेहतरीन गन होगा और एक तरीके से आप कह सकते हैं कि इन गनों को पहाड़ी एरिया में जो फॉरवर्ड लोकेशन है वहां तक में डिप्लॉय किया जा सकेगा। अब दोस्तों, इस तरीके से Indian Army के द्वारा जहां पे अपने artillery बेड़े को मॉडर्नाइज किया जा रहा है, तो वहीं पे इस मॉडर्नाइजेशन प्रोसेस में भारत के कई सारे कंपनियों के तरफ से भी मदद किया जा रहा है। और आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि फिलहाल डिफेंस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग मतलब भारत के जो गवर्नमेंट कंपनी है उनके तरफ से ही आर्म फोर्सेस के लिए आर्टिलरियों का निर्माण नहीं किया जा रहा है, बल्कि कई सारे प्राइवेट कंपनी भी ऐसे है जो कि आर्म फोर्सेस के लिए आर्टिलरियों का निर्माण कर रहा है, इवन एक्सपोर्ट भी कर रहा है। और इसे देखते हुए एक तरीके से आप कह सकते हैं कि भारत को अब और विदेशी कंपनियों से एटलीस्ट आर्टिलरियों को खरीदने का आवश्यकता नहीं है। हालांकि दोस्तों, इन 200 आर्टिलरियों के अलावा बताया जा रहा है कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से जल्द ही और 400 towed gun सिस्टमों को भी खरीदने को लेकर अनुमति दे दिया जाएगा। और शायद ये अनुमति कल के दिन मतलब 30 नवंबर के दिन जो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के मीटिंग है उसके दरमियान ही दे दिया जाए। फिलहाल दोस्तों, Indian Army बड़े मात्रा में indigenous 155 millimetre by 52 calibre के आर्टिलरियों को इस्तेमाल करना चाहता है, जो एक तरीके से ऐसे विदेशी आर्टिलरियों के मुकाबले में हल्का, वर्सेटाइल और काफी अधिक एडवांस टेक्नोलॉजी से है। दूसरी तरफ आप लोगों के जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि Indian Army की तरफ से already 307 advance towed artillery gun system मतलब atags जो कि 155 मिलीमीटर बाई 52 calibre का गन है, उसे खरीदने को लेकर tender जारी कर दिया जा चुका है। और इसके साथ साथ इसी calibre के माउंटेड गन सिस्टमों का भी तलाश Indian Army की तरफ से किया जा रहा है। अब दोस्तों, Indian Army की तरफ से इन सभी आर्टिलरियों को खरीदने के पीछे जो असल इरादा है वो है चाइना के बॉर्डर में ऐसे आर्टिलरियों का डिप्लॉयमेंट, और इन्हीं कारणों के वजह से Indian Army की तरफ से थोड़े हल्के वजन के आर्टिलरियों का भी तलाश किया जा रहा है, ताकि पहाड़ी ऊंचाई एरिया में भी आसानी से इसका डिप्लॉयमेंट किया जा सके और ऐसे आर्टिलरियों को ऊंचाई वाले एरिया में ले जाने के लिए ज्यादा मुशक्कत ना करना पड़े। दोस्तों, Indian Army की तरफ से एक बहुत बड़े मॉडर्नाइजेशन प्रोसेस के अंतर्गत अपने बेड़े को indigenous artillery गनों से भरा जा रहा है। और दोस्तों, ये जो प्रोसेस है ये साल दो तक चलेगा और शायद साल 2042 के बाद Indian Army में संपूर्ण रूप से indigenous artillery गन ही हो। और दोस्तों, इस प्रयास में पिछले एक दशक के अंदर Indian Army के द्वारा करीबन चार अलग अलग टाइप के आर्टिलरियों को अपने बेरे में भरा जा चुका है, जिनमें धनुष गन से शुरू करके सारंग और ultralight howitzer M triple seven से शुरू करके self propel howitzer K nine Vajra तक शामिल है। यहाँ पे आप लोगों को पता होगा कि धनुष असल में भारत की तरफ़ से डेवलप किया हुआ बोफोर गन ही है, जिसे कि बोफोर के इलेक्ट्रॉनिक अपग्रेड भी कहा जाता है। हालाँकि दोस्तों, ये बोफोर का कोई अपग्रेशन नहीं है, बल्कि बोफोर के जैसे ही एक ताकतवर गन सिस्टम है, जिसे कि ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड की तरफ़ से बनाया गया है। और दोस्तों, सारंग गन असल में भारत के जो पुराने 130 मिलीमीटर के artillery गन था, उसी के ही 155 मिलीमीटर के अपग्रेशन वर्जन है। और अल्ट्रालाइट howitzer के बारे में तो आप लोगों को पता ही होगा, और इसका टोटल सात रेजिमेंट Indian Army के लिए खरीदा गया तो वहीं पे K nine Vajra self propel howitzer के करीबन पाँच रेजिमेंट Indian Army के लिए खरीदा गया है। और रिपोर्ट के मुताबिक करीबन और दस रेजिमेंट मतलब और 200 ऐसे आर्टिलरियों को खरीदने का प्रयास किया जा रहा है, जिनमें सौ आर्टिलरियों का ऑर्डर ऑलरेडी हो चुका है और सौ और आर्टिलरियों का ऑर्डर को लेकर बातचीत चल रहा है। जबकि दोस्तों, इसके अलावा अगर आर्टिलरियों के डेवलपमेंट को देखा जाए तो कल्याणी ग्रुप की तरफ़ से कई सारे आर्टिलरियों को बनाया जा चुका है, जिनमें 105 मिलीमीटर के artillery से शुरू करके 155 मिलीमीटर के 39 calibre 45 calibre और 52 calibre जैसे आर्टिलरियों को बनाया जा रहा है। तो वहीं पे दूसरी तरफ़ भारत के जो गवर्नमेंट ओन संस्था है, उनके द्वारा भी धनुष 155 मिलीमीटर बाई 45 calibre के बाद अब 155 मिलीमीटर बाई 52 calibre के भी गनों को बनाया जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक इसके माउंटेड गन का वर्जन भी बनाया जा रहा है। तो वहीं पे atags को लेकर आप लोगों को पता ही होगा कि ये एक 155 मिलीमीटर बाई 52 calibre का गन है और इसके माउंटेड वर्जन को भी अब बनाया जा रहा है। अब दोस्तों, Indian Army के artillery modernisation प्रोजेक्ट के अंतर्गत केवल मात्र आर्टिलरियों को ही हासिल नहीं किया जा रहा है, बल्कि इसमें अब लॉन्ग रेंज के रॉकेट को मतलब रॉकेट आर्टिलरियों को भी जोड़ने का तैयारी किया जा रहा है। और दोस्तों, मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि डीआरडीओ और प्राइवेट सेक्टर कंपनियों के तरफ़ से जो लॉन्ग रेंज रॉकेट का डेवलपमेंट किया जा रहा है, Indian Army जल्द ही इसके टेस्टिंग को शुरू करेगा। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि Indian Army के रिक्वायरमेंट को देखते हुए डीआरडीओ को लॉन्ग रेंज के मल्टीवेरिएंट रॉकेट लॉन्चर सिस्टमों को डेवलप करने को लेकर काम दिया गया है और डीआरडीओ इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत साढ़े तीन सौ किलोमीटर रेंज वाले ऐसे रॉकेट आर्टिलरियों का निर्माण कर रहा है जो कि Indian Army के जो स्ट्राइक रेंज है उसे बढ़ा सके। और दोस्तों, इस तरीके के लॉन्ग रेंज के जो आर्टिलरियों की आवश्यकता है वो भी असल में चाइना के थ्रेट को देखते हुए ही बढ़ा है और चाइना के थ्रेट को काउंटर करने के लिए आर्मी को एक लंबे दूरी तक मार करने वाले artillery का ही आवश्यकता नहीं है, बल्कि इसके अलावा भी कई तरीके के और मॉडर्नाइज हथियारों का ज़रूरत है। अब दोस्तों, देखा जाए तो डीआरडीओ के तरफ़ से ऑलरेडी पिनाका सीरीज़ के मल्टीवेरिएंट रॉकेट लॉन्चरों का डेवलपमेंट किया जा चुका है और पिनाका सीरीज़ के अंतर्गत जिन रॉकेटों का डेवलपमेंट किया गया है उसके निम्नतम रेंज सैंतीस दशमलव पाँच किलोमीटर है, जबकि अधिकतम रेंज नब्बे किलोमीटर का है। हालाँकि नब्बे किलोमीटर के जो Pinaka mark two E R rocket है वो फ़िलहाल अंडर टेस्टिंग है।
और वहीं पे दोस्तों आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि इसी साल कुछ ही समय पहले एक इंटरव्यू में डीआरडीओ के एक वरिष्ठ अधिकारी की तरफ से ये भी साफ कर दिया गया था कि डीआरडीओ को दो अलग अलग गाइडेड रॉकेटों को डेवलप करने को लेकर परमिशन मिल चुका है और डीआरडीओ डेढ़ किलोमीटर रेंज और ढाई किलोमीटर रेंज के अलग अलग दो गाइडेड रॉकेट के ऊपर काम भी कर रहा है। हालांकि दोस्तों खाली गवर्नमेंट ओन कंपनियों के तरफ से ही काम नहीं किया जा रहा है, बल्कि private sector company solar industry को भी ऐसे गाइडेड आर्टिलरियों को डेवलप करने को लेकर परमिशन दिया गया है और उस परमिशन के अंतर्गत कंपनी के तरफ से महाशस्त्र वन और महाशस्त्र टू नामक दो अलग अलग रॉकेटों का डेवलपमेंट किया जा रहा है। यहाँ पे दोस्तों महाशस्त्र वन असल में डेढ़ सौ किलोमीटर रेंज वाला एक गाइडेड रॉकेट है, जबकि महाशस्त्र टू असल में 290 किलोमीटर दूर तक टारगेटों को हिट कर पाने वाला एक गाइडेड रॉकेट सिस्टम है। और दोस्तों रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि इन रॉकेटों के जो डेवलपमेंट प्रोसेस है ये अगले साल के अंत तक, मतलब साल 2024 के दिसंबर महीने से पहले समाप्त हो जाएगा और एक बार डेवलपमेंट प्रोसेस समाप्त होने के बाद Indian Army के तरफ से इसके टेस्टिंग को शुरू किया जाएगा। अब दोस्तों इस तरीके के जो रॉकेट artillery या फिर कहे तो मल्टीबैरल रॉकेट लॉन्चरों का डेवलपमेंट किया जा रहा है, ये Indian Army के artillery ब्रिगेड को मॉडर्नाइज करने के लिए अति महत्वपूर्ण होगा और खाली artillery ब्रिगेड को ही ये मॉडर्नाइज नहीं करेगा, बल्कि चाइना के खिलाफ भी Indian Army के ताकत को बढ़ाएगा। क्योंकि दोस्तों चाइना के द्वारा लगातार लॉन्ग रेंज के आर्टिलरियों को बॉर्डर के नजदीक डिप्लॉय किया जा रहा है और दोस्तों इसे काउंटर करने के लिए भारत को भी इसी तरीके से लॉन्ग रेंज के आर्टिलरियों का आवश्यकता है। और वहीं पे दोस्तों आप लोगों को ये भी बता दूं कि लॉन्ग रेंज artillery प्रोजेक्ट के अंतर्गत फिलहाल पिनाका मार्क थ्री को भी गिना जा रहा है, जो फिलहाल अंडर डेवलपमेंट है और पिनाका मार्क थ्री जैसे रॉकेट भी करीबन 120 किलोमीटर दूर तक टारगेटों को निशाना बना सकेगा। पर 120 तक भारत की आवश्यकता पूरा नहीं किया जा सकता है और भारत को कम से कम 250 से 350 किलोमीटर दूर तक टारगेटों को निशाना बनाने वाले ऐसे रॉकेट artillery या फिर कहे तो मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चरों का जरूरत है, जो कि ताबड़तोड़ हमला कर सके और हमले के बाद तुरंत ही वहां से अपने आप को बाहर निकाल सके। ऊपर से दोस्तों इसके अलावा इन रॉकेटों के पास हाई ऑल्टीट्यूड एनवायरमेंट में भी ऑपरेट करने का क्षमता होना चाहिए और इसके जो कैरियर है इसके पास इतना ताकत होना चाहिए कि ये पहाड़ी उबर खाबर एरिया में भी बेहतरीन ढंग से काम कर सके। दोस्तों फिलहाल भारत के पास जो रॉकेट artillery या फिर मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर है उसे अगर देखा जाए तो उनमें सबसे पहले नाम आता है बी एम ट्वेंटी वन ग्राड रॉकेटों का, जो कि एक तरीके से Indian Army के सबसे पुराने रॉकेट artillery या मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर है। जबकि इसके बाद स्मैश रॉकेट सिस्टमों का नाम आता है और ये भी रशियन ओरिजिन रॉकेट है। जबकि इसके अलावा Indian Army के बेड़े में Pinaka mark one thirty seven point five kilometre range वाले, Pinaka mark one enhance forty five kilometre range वाले, Pinaka mark two sixty kilometre range वाले और गाइडेड पिनाका 75 किलोमीटर रेंज वाले multi barrel rocket launcher active है। जबकि इसके अलावा पिनाका सीरीज में 122 मिलीमीटर के ईआरआर रॉकेटों का डेवलपमेंट किया जा रहा है, जो कि टेस्टिंग फेज में और 40 किलोमीटर दूर तक टारगेट को निशाना बना सकता है। Pinaka mark two extended range 90 kilometre के रेंज वाले आर्टिलरियों को भी टेस्ट किया जा रहा है और पिनाका मार्क थ्री तो 120 किलोमीटर रेंज वाले अंडर डेवलपमेंट है। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि इस तरीके से भारत कैसे अपने आर्टिलरियों की आवश्यकताओं को और रॉकेटों की आवश्यकताओं को पूरा कर सकेगा? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।